बहरत के मुख्य नानदिश जएस्टिछ श्टिज़ी दूए चंडर चुडजी केंदियक अनुड मंत्री श्री किरन जी Justice श्री संजय किशन कॉल जी Justice स्री ओनुड नजीर जी स्री स्वी सी ङुचिज भगेर जी आप सभी को और सभी देश वास्यों को समिधान दिवस की हार्दिक शुका बनाएं 1949 में ये आज का ही दिन था जब स्वतंत्र भारत ने अपने लिए एक नई भविश्य की नीव डाली थी इस बार का समिधान दिवस इसलिए भी विशेष है क्योंकि भारत ने अपनी आजहादी के 75 वर्ष पूरे किये हैं हम सभी अमरित महुत्स्व मना रहे हैं मैं आधुनिक भारत का सपना देखने वाले बाबा साब आम बेड़ कर समेथ समिधान सभाय के सभी सदश्यों को सभी समिधान निर्माताओं को आधर पुर्वक नमन करता हूं बीते साथ दसकों में समिधान की विकास और विस्तार यात्रा में लेजिसलेचर जुडिसरी और एग्जिकुटिव के अंगिनत लोगों का भी योगदान रहा है मैं जवसर पर देश की और से उन सब के प्रती कृतग्यत अप्यक्त करता हूं साथियों आज चब्वीस ग्यारा मंबई आतंकी हमले का दीन भी है चवदा वर्ष पहले जब भारत अपने समिधान और अपने नागरीकों के अधिकारों का पर्म मना रहा था उसी दिन मानवता के दुश्मनों ने भारत पर सबसे बड़ा आतंकवादी हमला किया था मुंबई आतंकी हमले में जीनकी मृत्य हुई मैं उन्हें अपनी सरद्धांजली अर्पित करता हूं साथियों आज की वैश्विक परिसित्यों में पूरे विश्व की नजर भारत पर है भारत के तेज विकास भारत की तेजी से बढ़ती हुई अर्थववस्ता और भारत की मजबुद होती अंतराष्टिये चबी के बीच दुनिया हमें बहुत उमीदों से देख रही है एक ऐसा देश जिसके बारे में आशंका जताई जाती थी तो वो अपनी आज़ादी बरकरार नहीं रख पाएगा जिसके बारे में कहां जाता था को बिखर जाएगा आज पूरे सामर्थ से अपनी सभी विविदताओं पर गर्व करते हुए यह देश आगे बढ़ रहा है और इन सब के पीछे हमारे सबसे बड़ी ताकत हमारा सम्विधान है हमारे सम्विधान के प्रेम्बल की शुरुवात में जो वी द पीपल लिखा है यह सिर्फ तीन शब्द नहीं है बी द पीपल एक आहवान है एक प्रतिग्या है एक विश्वास है सम्विधान में लिखी यह भावना उस भारत की मुल भावना है जो दुनिया में लोक कंतर की जननी रहा है मदर अब डेमोक्रेसी रहा है यही भावना हमें वैशाली के गणराज्ये में भी दिखती है वेद की रुचाव में भी दिखती है महाभारत में भी कहाँ गया है लोक रंजनम एव अत्र राज्याहा धर्मह सनातना सत्यस्य रक्ष्णम चैव व्यभारस्य चार्जवं अर्थात लोक को यानि नागरीकों को सुखी रखना सच्चाई के साथ खड़े होना और सरल व्यहवार यही राज्यकाव व्यहवार होना चाहिए आदुनिक संदर्भ में भारत के समिधान ने देश की इन सभी सांस्कृतिक और नईतिक भावनाओं को समाहित किया हुआ है मुझे संतोष है कि आज देश मदर अब डेमोक्रेसी के रूप में अपने इन प्राचिन आदर्शों को और समिधान की भावना को लगातार मजबूत कर रहा है प्रो पीपल पॉलिसिस की ताकत से आज देश और देश का गरीब देश की माताए बेहने उनका ससक्तिकर हो रहा है सामान ने मानवी के लिए आज कानुनों को सरल बनाया जा रहा है ताइमली जस्टिस के लिए हमारी जुड़ी सरी भी लगातार कई सार्थक कदम उठा रही है आज भी सुप्रिम कौर्ट ज्वारा सुरूर किये गए इनिशेटिव को लाउंज करने का अवसरम जी मिला है मैं इस सुरुवाद के लिए और इज अब जस्टिस के प्रयासों के लिए मैं आप सभी को बढ़ाई देता हूँ इस बार पंदरा अगस्त को लाल कीले से मैंने कर्तवियों की बात पर बल दिया था यह हमारे समिधान की ही भावना का प्रगति करण है महात्मा गांदी कहते थे कि हमारे अधिकार हमारे वो कर्तव हैं जिने हम सच्ची इंटिग्रीटी और डेडिकेशन के साथ पूरा करते हैं आज अम्रित काल में जब हम आजहादी के 75 वर्स पूर्ण करके अगले 25 वर्सों की यात्रा शुरू कर रहे हैं तो समिधान का यह मंत्र देश के लिए एक संकल्प बन रहा है आज हादी का यम्रित काल देश के लिए कर्तव्यकाल है चाहे व्यक्ति हो या संस्ता है हमारे दाईत्व ही आज हमारी पहली प्राथिक्ता है अपने कर्तव्यपत पर चलते हुए ही हम देश को विकास की नई उंचाई पर ले जा सकते हैं आज भारत के सामने नीत नए अवसर बन रहे हैं भारत हर चुनोती को पार करते हुए आगे बढ़ रहा है एक सप्ता के बाद भारत को जी ट्वेंटी की प्रसिडेंसी भी मिलने वाली है यह बहुत बड़ा अवसर है हम सभी टीम इंडिया के रूप में विश्व में भारत की प्रतिष्ठा को बढ़ाएं भारत का योगदान विश्व के सामने लेकर जाएं यह भी हम सभी का सामुही दाईत्व हैं भारत की मदर अब डेमकरसी के तोर पर जो पहचान है हमें उसे और ससत्त करना है साथियों हमारे सम्मिधान की एक और विशेष्टा है जो आज के युवा भारत में और भी प्रासंगिक हो गई है हमारे सम्मिधान निर्माताओं ने हमें एक ऐसा सम्मिधान दिया है जो ओपन है फिचरिस्टिक है और अपने आधुनिक विजन के लिए जाना जाता है इसलिए स्वाभावित तोर पर हमारे सम्मिधान की स्पिरिट यूद्सेंट्रिक है आज स्पोर्ट्स हो या स्टार्टप्स इन्फोर्मेशन टेक्नोलोजी हो या डिजिटल पेमेंट्स भारत के विकास के हर आयाम में युवाश शक्ती अपना परचम लहरा रही है हमारे सम्मिधान और संस्थाओं के भविश की जिम्मेदारी भी हमारे इन युवाओं के कंदों पर ही है इसलिए आज सम्मिधान दिवस पर मैं सरकार की व्यवस्ताओं से देश की न्यायपालिका से एक आग्रह भी करूँगा आज के युवाओं में समिधान को लेकर समझ और बढ़े इसके लिए कि जरूरी है वो समिधानिक विश्वों पर डिबेट्स और डिस्कसंस का हिस्सा बढ़े हैं जब हमारा समिधान बना तब देश के सामने क्या परिस्तितियां थी हैं समिधान सभा की बहसों में उस समझ क्या हुआ था हमारे युवाओं को इन सब विश्वों की जानकारी होनी चाहिए इससे उनकी समिधान को लेकर दिल्चस्वी और बढ़ेगी इससे युवाओं में एक्वालिटी और एंपॉर्मेंट जैसे वीश्यों को समझने का वीजन पैदा होगा उधान के तौर पर हमारी समिधान सभा में पंदरा महिला सदस थी और उनमें एक दक्षयानी बेलिया उधन वो महिला थी जो एक प्रकार से बंचित समाज से निकल करके वहां तक पहुँची थी उन्होंने दलीतों मद्दूरों से जड़े कई विश्यों पर महत्वपूर्ण इंटर्वेंशन्स किये दुर्गाबाई देश्मों, हंसा मैता, राजकुमारी अम्रित कौर ऐसे ही और कई महिला सदस्षों ने भी महिलाओं से जुड़े विश्यों पर एहम योगदान दिया भाए इनके योगदान की चर्चा कम ही हो पाती है जब हमारी युवा इन्हें जानेंगे तो उन्हें अपने सवालों का जवाब भी मिलेगा इससे समिधान के प्रती जो निश्ठा प्यदा होगी वो हमारे लोक्त्र को, हमारे समिधान को और देश के भविश्य को मजबुत करेगी आज हदिक हम्रित काल में ये भी देश की एक एहम जरूरत है मुझा आशा है, समिधान दिवस इस दिशा में हमारे संकल्पों को और अधिक उर्जा देगा इसी विश्वास के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवा